हलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे इंस्टेंट खमन धोकला और इसके लिए हमें सामगरी चाहिए दो कब बेसन 300 ml वाटर 4 टेबल स्पून शुगर 1 टी स्पून सोडा 1 टी स्पून साइटरिक ऐसिड सॉल्ट टेस्ट 1 टी स्पून राई 4 ग्रीन चिली थोड़े से करी लिव्स 2 टेबल स्पून ओल और गार्निशिंग के लिए कोरियांडर खमन धोकला बनाने के लिए हमें इससारा का बड़ा सा बसन चाहिए जैसे इसमें मैंने ठाली रखी है जिसमें हमें धोकले बनाने है और यह एर्टाइड धकन होना चाहिए और इसके नीचे मैंने एक स्टैंड रखा है और उसमें पानी एड़ किया है जिससे स्टैंड रखने से पानी हमारे खमन में नहीं आएगा और इसमें मैंने थोड़ा सा आउइल अपलाई किया है जैसे आप देख सकते इसमें इसको इस तरह से रखना है और यह मैंने नाइन इंच की ठाली ली है और थोड़ी सी उची होनी चाहिए क्योंकि हमारे खमन थोड़े पपी होंगे और हम ढकल में एक कपड़ा लगाएंगे इस तरह से और इसे अच्छे से कवर करेंगे और इसे फिर ढकना है ताकि जब इसमें स्टीम होगी तो वह हमारे ढोकले पे नेगीर के यह कपड़े में जहमा हो जाएगी जिससे हमारे ढोकले हमने एकदम सुखे से मिलेंगे अच् अच्छा नहीं रहेगा इस तरह से कपड़ा लगाना बहुत जरूरी है हम एक बतन में हमारा पानी गरम होने रखेंगे और साथ में हम जिसमें हमें जोगले स्टीम करने वह बतन को भी गरम होने रखेंगी हमारे यह पानी हमें ज्यादा गरम नहीं करना है हलका से गुन हमारा पानी गरम हो चुकर हम गेस को आप करेंगे और उसमें साइट्रिक ऐसे डेट करेंगे और शिगर को एड़ करेंगे और इन्हें स्टर करेंगे पानी में शिगर और साइट्रिक ऐसे डोनों अच्छे से डिजॉल हो चुके हैं अब हम इसमें तीरे-धीरे आटा एड़ करेंगे आटी को थोड़ा-थोड़ा करके एड़ करना है हमारा खमल का बैटर तयार है यह इतना थिक होगा इसमें हम सॉल्ट एड़ करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे आटी का मप कभी-कभी थोड़ा सा ज्यादा या कम हो सकता है लेकिन आपको अपने बैटर की ठिकनस इतनी ही रखनी है अब हम इसमें सोडा एड़ करेंगे और यहां पर हमारा बैटर एकदम फूलने लगेगा और यह साइज में डबल हो जाएगा अब यह बैटर को हमने जो थाली को गरम किया है उसमें एड करेंगे और धक्कन लगा देंगे इसका और इसे हाई फ्लेम पर 10 मिट तक कुप करना है 10 मिट हो गया है हम गैस को आफ करेंगे लेकिन 5 मिट तक इसे इसी तरह से रहने देंगे और 5 मिट के बाद हम धक्कन को खोलेंगे 5 मिट हो गया है हम धक्कन को खोलेंगे चाली सब्सक्राइब daha, नदर नयुकर अंदर लगाएंग metto हमारे खमन अच्छे सब्सक्राइब को निगा नियुकर दीदाई हम ठीदाई निकाल लिए ख। हमें ठाजी को निकाल लिए हैं, 10 मेंन तेख थंडा होने देगी हम देक थंडा हो नियुकर काल काई है हमारे डूपले ठंडे हो गया है हम इसे कट करेंगे अब हम इसके उपर तर्का लगाएंगे तर्की के लिए हम गया सॉन कर लेंगे और अपना तेल गरह होने रखेंगे आज दिमी रख नहीं है हमारा तिल गरह हो चुका है इसमें हम ब्राई एड़ करेंगे करीलियूज एड़ करेंगे और ग्रीन किवीज एड़ करेंगे जैसको आप करेंगे और इसका पून से तड़की को हम अपने धुगलों पर स्प्राइड करेंगे अच्छे से और कोरियांजर से गार्निश करेंगे और कोरियांजर से गार्निश करेंगे प्री करेंगे प्री मेंदस से तड़ करेंगे झाल झाल झाल